भरी दोपहरी है जैसा कि आप देख रहे हैं और ये मेरे साइड में जो आप देख रहे हैं बकरी पालन का काम यहाँ हो रहा है। कम खर्च में बकरी पालन का काम कैसे होता है यहाँ से आप सीख सकते हैं। एक बार अंदर की तरफ चलते हैं। बकरियाँ जो हैं अभी अंदर में आराम कर रही हैं और काफ़ी मैनेज्ड वे में जो है इस फार्म को चलाया जा रहा है। आप देख सकते हैं feed tray वगैरह बना के यहाँ रखा हुआ है। बकरियाँ इसी में जो है खाती हैं, खाने की व्यवस्था यहाँ है और रात में ठहरने की व्यवस्था इसके अंदर है। उसके पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से मैनेज्ड वे में यहाँ सूखा चारा होता है, उसको यहाँ अभी से ही स्टोर करके रख लिया गया है। इसके अंदर जो है मसूर यानी दलहनी का भूसा है। ये फायदा होता है दोस्तों कि अगर जैसा अभी सीजन है, फसल कटाई का सीजन चल रहा है, तो अभी इस मौसम में अगर आप लेते हैं तो बहुत कम रेट में जो है आपको मिल जाएंगे। लेकिन यही आप ठंड के दिनों में या बरसात के दिनों में लेंगे तो काफ़ी इसके लिए आपको पैसा खर्च करना पड़ता है। तो बकरी पालन में टोटल एक मैनेजमेंट जो है बहुत ज़रूरी है। इसी के अंदर जो है बकरियां आराम करती है। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं और यहाँ के जो ऑनर हैं उनसे जानने की कोशिश करते हैं। सर, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है।
नमस्कार सर, आप आपका मेरे गोट फार्म पर स्वागत है सर।
अपना नाम और यहाँ का पूरा पता हमारे दर्शकों को बताइए।
सर मेरा नाम दीपक कुमार हुआ और ये सर गोट फार्म अख्तियारपुर गांव विक्रम ब्लॉक पटना ज़िले में स्थित है सर।
पटना जिले के अंदर जो विक्रम प्रखंड है, प्रखंड के बगल में ही हमको लगता है दो किलोमीटर के अंदर में जो है ये आपका फार्म है।
जी।
तो सबसे पहले ये बताइए कि अभी हम जैसे ही यहाँ आए तो देख रहे हैं कि ये जो है आपने जाली यहाँ रखा हुआ है, इसका क्या काम है, इसके बारे में बताइए।
सर ये छोटे बच्चे के लिए बनाया है सर, अभी पूरा कंप्लीट नहीं है। मैं बनाया तो सर ऐसा ही था सर, लेकिन एक माने कि मेरे गुरुजी हैं तो बोले कि नीचे पटरा माने कि दे देना है, तो सर अभी नहीं दिया है।
हाँ हाँ हाँ। यानी मेमने जो है, जो छोटे छोटे मेमने दो दिन के चार दिन के रहेंगे, उनको एक तरह से यहाँ आप रख के सुरक्षित तरीके से रख सकते हैं, मिट्टी वगैरह से बचा सकते हैं।
हाँ सर, हाँ उसी के लिए।
अगर नीचे पटरा डाल देंगे तो वो मिट्टी के संपर्क में नहीं आएंगे।
जी जी हाँ उसी के लिए सर।
दीपक जी, देखा जाता है, आपका भी एक अनुभव होगा कि जो मेमनों की mortality होती है, कहीं ना कहीं जब वो पैदा होते हैं और मिट्टी के संपर्क में आते हैं तो इसी कारण कहीं ना कहीं उनका mortality भी हो जाता है, टेटनस वगैरह हो जाता है। आपका क्या मानना है?
हाँ सर, ये सर मैं बहुत सही है। और उसमें सर सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको पता भी नहीं नहीं चलेगा और मर जाएगी।
मर जाएगा।
हाँ।
तो ये सब होता है शुरुआती दिनों में ही, अगर आप इस तरह की व्यवस्था पहले बना लेंगे तो फिर memno की mortality से आप बच सकते हैं।
हाँ सर ज़रूर, क्योंकि मेरे यहाँ भी सर तीन महीने पहले ऐसा दो हो चुका है। दोपहर में आए हैं तो उसको खोले हुए हैं तो ठीक है, और शाम में आए दो घंटे और देख रहे हैं कि पूरा लेटे हुए मुड़ी टेथी किए हुए हैं।
मर गया।
जी।
अब हम देख रहे हैं कि feed tray वगैरह जो है आप ये रखे हुए हैं, तो इसी में बकरियां जो है आपकी यहीं पे खाती हैं।
हाँ सर, यहीं पे सुबह में खाती हैं सर और शाम में सर उसको चराई पे ले जाते हैं।
ये feed tray आपने बनाया कैसे, थोड़ा इसके बारे में हमारे दर्शकों को बताइए। एकदम जुगाड़ तकनीक से जो है आपने feed tray को बनाया है।
सर ये सर मैंने यूट्यूब से देखा था सर, उसी से सर बनाया है। इसमें ज़्यादा कॉस्ट नहीं है सर, ये पूरा लोहे का है सर। तो इसमें सर हमको पूरा लेबर कॉस्ट लेके ग्यारह सौ और ये सर मैंने सा नहीं हाँ केमिकल डलवा से मैं सर आठ सौ में खरीदा था तो उसका दो भाग हो गया सर।
केमिकल वाला डब्बा है ये। एक इसमें और एक उधर वाले में कर लिए।
ये सर पंद्रह सौ में पूरा कंप्लीट है सर।
ये पंद्रह सौ में जो है feed tray आप बना के तैयार कर दिए।
हाँ सर पूरा कंप्लीट है सर।
तो दोस्तों ये होता है जुगाड़ तकनीक। अगर ऐसे करके जुगाड़ के साथ आप फार्मिंग करेंगे तो आप पैसे की बचत करेंगे और यही पैसे जो है आप जानवर में इन्वेस्ट कर सकते हैं। कई बार होता है कि लोगों को जानकारी नहीं होता है और feed tray वगैरह छः हज़ार सात हज़ार रुपये मार्केट से ले आते हैं। उससे अच्छा है कि अगर इस तरह से लोग बना लें तो काफ़ी पैसों की बचत की जा सकती है।
जी सर बिल्कुल सही बोल रहे हैं। जैसे देखिए मे, मे, मेरा यहाँ पे सुधा का कंटेनर है सर।
हम्म।
ये मैंने मार्केट में गया पटना तो तीन सौ रुपये पीस बोला सर और ये मैंने कबाड़ी से खरीदा है पचास रुपये पीस।
तो बताइए ये जो है और जो बकरी वगैरह है इसमें भी खाएंगी आराम से।
हाँ सर एकदम आराम से खाते हैं।
ये दूध वाला जो सुधा का है उसी का आपने ले लिया है कबाड़ी से।
हाँ, और ये पलटता नहीं है सर अगर मोरी भी लगा तो घसक जाता है नीचे चिकना रहता है नहीं गिरता नहीं है।
गिरेगा नहीं। यानी जो इसके अंदर आपने भूसा वगैरह डाला है वो बर्बाद नहीं होगा।
नहीं बर्बाद नहीं होता है सर।
टोटल जो ये आपका एरिया है जो फार्म का कितना एरिया है?
ये सर मैं बारह सौ स्क्वायर फीट में है सर।
1200 स्क्वायर फीट में बाहर और अंदर का जो आपने शेड बना के रखा हुआ है सब मिला गया है।
हाँ थोड़ा सा नेपियर भी लगाए हुए हैं सर उसी में।
अच्छा इस साइड जो आपने नेपियर लगाया हुआ है कौन सा नेपियर है ये?
ये सर सुपर नेपियर है सर थाई थाईलैंड का शायद है यहाँ अरवल के पास एक आदमी रोपे हुए थे उन्हीं के यहाँ से दो रुपये पीस गुल्ली खरीदा था सर।
हाँ वहाँ से लाया है। अच्छा और इस साइड जो है ये सहजन वगैरह जो जिसको मोरिंगा कहते हैं वो अभी आपने लगा दिया है।
हाँ सर अभी लगा दिया है।
खुद भी खाएंगे और जानवर भी खिलाएंगे।
हाँ हाँ जानवर को भी खिलाएंगे सर।
बकरियों के लिए कहा जाता है कि गॉटपॉक्स वगैरह जो बीमारी है अगर आप सही तरीके से मोरिंगा वगैरह देते हैं तो उसमें गॉटपॉक्स वगैरह की बीमारी नहीं होती है।
हाँ सर बिल्कुल जैसे मेरे भी गुरुजी बोले थे इस बार कि मैंने खिला देना था इस बार तो मैंने मुनगा का देखिए बगल में ही पेड़ है वहाँ पे बाउंड्री के उस साइड इस बार खिलाया था तो अगल बगल के लोग हंस भी रहे हैं कि मुर्गा का पत्ता खाता है बकरी लेकिन मेरी सारी बकरियाँ खाती हैं सर।
हाँ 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 हाँ।
<laughs>
दोस्तों मैं बता दूं बिहार के अंदर आप आएंगे पटना जिला में जो है इसको सहजन जो है जिसको सहजन कहते हैं मोरिंगा कहते हैं यहाँ आएंगे तो आपको मुनगा ही लोग कहते हैं। सुनने में थोड़ा सा कभी लोगों को लगता है कि मुर्गा बोल रहा है लेकिन मुनगा कहते हैं। और उसी की पत्ती जो है जानवरों के लिए काफ़ी औषधीय गुण उसके अंदर होती है औषधीय गुण होता है तो वो अगर आप खिलाएंगे तो काफ़ी चीज़ों से आप बच सकते हैं। और उस साइड आपने जो है पहले ही भूसा का जो है स्टोरेज बना के रखा हुआ है।
हाँ सर क्योंकि इस बार ठंड में मैंने शुरू किया था बकरी फार्म सर तो बहुत दिक्कत हुआ था सर बहुत महंगा खरीदना पड़ा था।
हम्म। कैसे उस समय मिला था?
उस समय सर मैंने चार सौ रुपये मन खरीदा था सर और अब अभी इसका सीजन है तो अभी सौ रुपये मन खरीदे हैं सर।
हम्म। तो दोस्तों मैंने पहले ही जो मैंने इंट्रो बताया था उसी समय आपको मैं बता दिया कि इस तरह से आपको मैनेजमेंट करना है और इसके बारे में आपने अभी मुझे अभी कैमरे के सामने आप बता रहे हैं और मैंने आपको पहले ही बताया है कि अगर आप सीजन में जैसे अभी दलहनी में कटाई का समय समय है अगर अभी कर लेंगे तो काफ़ी जैसे आपने बताया सौ रुपये मन अभी मिल जा रहा है और वही आपने अगर ठंड के मौसम में लिया तो चार सौ रुपये मन,
हाँ सर हाँ सर एकदम सौ रुपये मन मिले। ठंड में तो तीन महीना बाद ही खरीदेंगे सर तो तीन ती, तीन सौ रुपये हो जाएगा रेट बढ़ते जाएगा।
तो सीधे चार गुना रेट में आपको लेना पड़ेगा। तो यही सब दोस्तों बकरी पालन में यही सब मैनेजमेंट आपको समझना है, सीखना है और यही कारण है कि इतनी धूप में अपने घर से चलकर आना पड़ता है। सिर्फ आप लोगों के लिए Stellar Farming का एक प्रयास है कि बकरी पालन में आज सत्य बात है कि लोग आते हैं लेकिन कहीं ना कहीं उनको सही तरीके से वो मैनेजमेंट को समझ नहीं पाते हैं और हताश होकर छः महीने एक साल बाद फार्म बंद कर देते हैं। तो आपको यही सब चीज़ें सीखनी है, पैसे कैसे बचाना है, ये सब चीज़ों का मैनेजमेंट अगर आप सीख गए तो फिर आपको बकरी पालन में नुकसान नहीं होगा। अब सर थोड़ा अंदर चलते हैं, काफ़ी धूप है, अंदर से चल के बात करते हैं।
हाँ सर ओके।
बकरियां रात में यहीं स्टे करती हैं?
हाँ इसी में रहते हैं सर रात में।
तो आपका घर कहाँ है यहाँ से?
घर सर यहाँ से मेरा सर मैंने कि तीन तीन सौ मीटर की दूरी पे है सर।
300 मीटर कोई ज़्यादा दूर नहीं है, आराम से आप आ भी सकते हैं।
हाँ सर, हाँ।
अब हम देख रहे हैं कि जगह जगह जो है आपने ये पटरा होता है वो डाल के रखे हुए, इसके बारे इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
सर इसके बारे में है सर कि बकरियां सर इस पर बैठती हैं और मैंने कि जो यहाँ बगल में देखिए चौकी भी लगा हुआ है तो सर पेशाब वेशाब करती हैं तो नीचे सर गिर जाता है, इससे बीमारी का खतरा कम रहता है।
हम्म, हम्म, हम्म। और
सर क्या होता है कि सर बकरियों का स्वभाव जो होता है सर हमेशा ऊंचे जगह बैठना चाहती है। जैसे देखिए वहाँ पे बकरियाँ ऊंचे जगह बैठी हुई हैं, दो बकरियाँ बैठी हुई हैं और नीचे रहती हैं तो लड़ते रहती हैं सर ज़्यादा, ऐसे अपने हाइट पे बैठती हैं और बरसात में भी सर अच्छा रहता है।
हाँ बिल्कुल, हाँ। हम्म, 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 बिल्कुल नमी से दूर रहती हैं।
जी नमी से दूर रहती हैं सर।
तो दोस्तों बकरियों का जो होता है स्वभाव ही होता है, हमेशा वो ऊंची जगह पे बैठना पसंद करती हैं। तो यही सब यहाँ का मैनेजमेंट है। और अब हम बात करते हैं जो आपका शेड बना हुआ है, कितने में आपने इस तरह का शेड बना दिया?
ये सर मैंने सेकेंड हैंड खरीदा है सर, बगल में एक होटल था छोटा सा तो वही बेच रहा था सर, तो सर पच्चीस सौ रुपये में खरीदा, पाँच सौ रुपये भाड़ा लगा, पाँच सौ लगभग सब गया, तीन हज़ार रुपये में हो गया।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। यानी तीन हज़ार रुपये में आपने शेड का जुगाड़ कर दिया।
हाँ सर हो गया।
और टोटल जो ये बाहर में आपने बांस बल्ली से घेरा है, इसका बैरिकेटिंग किया है, उसमें?
वो नहीं साढ़े बारह सौ का बांस था सर, और वही पाँच छः सौ रुपये कॉस्ट लगा था भाड़ा ला, लाने में और उसको लगाने में सर, दो हज़ार रुपये में हो गया सर वो।
हाँ। लाने में। हाँ हाँ। यानी टोटल जो आपने फार्म एक तरह से जो बनाया पाँच हज़ार रुपये में फार्म बना दिया।
हाँ सर पाँच हज़ार में कंप्लीट है सर। और पाँच ही हज़ार में जो तीन में लिए हैं, जो भूसा रखे हुए हैं उसका करकट वो बगल रहे थे वो भी इसी में था, इसी हाँ इसी में था वो भी।
सब है इसी में इंक्लूड है। तो दोस्तों जो भूसा का जो स्टोरेज हाउस ये बनाए हुए हैं वो भी इसी में इंक्लूड है, यानी पाँच हज़ार रुपये में फार्म तो इन्होंने बनाया ही, स्टोरेज एरिया भी बना दिया। तो ये सब तरीका होता है। कई बार होता है कि हम जब फार्म विजिट करते हैं, जाते हैं लोगों के पास, तो कंस्ट्रक्शन पे ही इतना उनका हैवी कॉस्ट आ जाता है कि देख के उस समय हम लोग भी अचंभित हो जाते हैं कि भाई बताइए, और उनको बताते भी हैं कि आपके पास कहीं ना कहीं मैनेजमेंट की कमी थी, जानकारी का अभाव था, और जिसके कारण आपने हैवी इन्वेस्टमेंट आपने कंस्ट्रक्शन के ऊपर खर्च कर दिया। तो आप बताइए, कोई पाँच लाख रुपए खर्च कर रहा है और दीपक जी हैं पाँच हज़ार रुपये में ही शेड को बना दिए। तो इस तरीके का मैनेजमेंट आपको सीखना है। अब बात करते हैं बकरियों की, तो जानवर वगैरह कहाँ से आप लाए?
सर जानवर सर तो मैं अब अभी अपने गांव से अगल बगल गांव लो, लोकल मैं किसान से ही खरीदे हैं सर, क्योंकि मेरे पास सर पैसा का सर अभाव है, तो हम उतना अच्छा नहीं, जो जैसा मिला जो वो हम खरीद लिए सर।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो मेरे पास दस बकरियां हैं सर। तो बकरियां सर ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, मैंने एवरेज अगर देखा जाए तो पच्चीस सौ रुपये पीस बकरी है सर।
यानी गांव में ही अपने जिस गांव में आप रहते हैं या आसपास के जो और एरिया हैं आपके गांव के सटे हुए जो दूसरे गांव हैं, वहाँ से ही आपने घूम के पच्चीस सौ रुपये के आसपास में एक जानवर का आपको खर्च पड़ा।
हाँ सर, हाँ देख देख देखिए सर, ये मैंने खरीदा था, मैंने मैं गाभिन नहीं थी, मात्र अट्ठारह सौ रुपये में सर मैंने खरीदा है।
ये अठारह सौ रुपये में।
हाँ, और सर मेरे जो ब्रीडर है उसी से अभी ये पाल खाई है सर। दो हाँ दो महीने की प्रेग्नेंट है सर ये, मात्र अट्ठारह सौ की है सर।
प्रेग्नेंट है अभी।
और ये भी जो बगल में अभी उन्नीस सौ की है।
उन्नीस सौ की है। तो दोस्तों और ये है ब्रीड जो है ब्लैक बंगाल है, जो बिहार की नेटिव ब्रीड है वही है।
हाँ हाँ सर, वही है सर।
तो दोस्तों ये होता है, आप अगर गांव में ऐसे घूम घूम के अगर आप जानवर खरीदेंगे तो अठारह सौ, दो हज़ार, पच्चीस सौ रुपये में आपको जानवर मिलेंगे। तो कई बार लोग कहते हैं कि जो भाई दूसरे प्रांत से इस वीडियो को देखते हैं तो उनको बहुत वो अचंभित हो जाते हैं, कमेंट में भी लिखते हैं कि ये फर्जी वीडियो है, कहीं भी जानवर जो है आठ हज़ार दस हज़ार रुपये से कम में नहीं मिलता है। लेकिन भैया बिहार की ये खासियत है कि यहाँ के लोग भी एवरेज हैं, जानवर भी यहाँ के एवरेज हैं। और आप यहाँ आएंगे अगर गांव-गांव में बिहार के अंदर घूमेंगे और जहाँ ब्लैक बंगाल, अगर ब्लैक बंगाल नस्ल को खोजेंगे तो आपको यही औसतन रेट आपको यहाँ मिलेगा देखने को दो हज़ार पच्चीस सौ। अगर खूब बढ़िया जानवर रहा तो चार हज़ार पैंतालीस सौ रुपये में रहता है।
हाँ सर, चार है, लेकिन सर फर्जी जो बात बात बोले, हाँ उन लोगों के लिए फर्जी हो सकता है सर जिनके पास पैसा बहुत है और वो ज़्यादा घूम के कोई चीज़ खरीदना नहीं चाहते हो।
एक ही जगह से खरीदना चाहते हैं।
हाँ हाँ, उनके उनके लिए वीडियो फर्जी लग सकता है, लेकिन जो अगर मेहनत करना चाहेंगे सर, जैसे मैंने जो सेट बनाया तीन हज़ार रुपये में खरीदा मैंने, अगर ये आज के डेट में मार्केट में अगर नया बनाने जाएगा आदमी तो इस इसको सर पंद्रह हज़ार रुपये लगेगा सर इसको बनाने में सर मिनिमम।
हम्म, लगेगा, बिल्कुल लगेगा। हम्म,
लेकिन वही अगर कहीं दो तीन मार्केट घूम ले, कोई सेकेंड हैंड बिक्री का है, जैसे मेरे ही गांव में एक बिक्री का है सेम ऐसा ही, उसका वो चार हज़ार मांग रहा है, वहाँ फटी ज़्यादा है, तो इस बार सोचे कि वो खरीद के बगल में लगा दें।
हम्म, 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 बिल्कुल।
हाँ
तो अगर आप मेहनत करेंगे तो आपको खर्च कम करना पड़ेगा, अगर आप मेहनत नहीं करेंगे तो खर्च आपको ज़्यादा करना पड़ेगा।
ज़्यादा।
कई बार लोग होता है कि अगर मेहनत नहीं करना चाहते तो एक आध जगह कहीं ऐसे चले जाते हैं मंडी वगैरह में, और एक मुश्त जो है एक ही साथ दस बीस जानवर खरीद के ले आए, पता चला चार पाँच लाख रुपए उसी में आप वो खर्च लोग कर देते हैं,
हाँ सर बिल्कुल सर। मंडी में सर तो हम तो थोड़ा सा मना करते हैं लोग को कि जो बाहर से आते हैं बिकने, वो बकरियां अगर दस लाते हैं सर तो दो तीन तीन डैमेज भी हो जाती है।
mortality हो जाती है। बिल्कुल ये सो ये सही बात है।
अगर जहां हम रह रहे हैं, हाँ अगर जहां हम रह रहे हैं, अगर वहाँ के वातावरण में अगर बाहर नस्ल की बकरियां हैं तो वो खरीदे तो ज़्यादा बेटर है सर।
हम्म, बिल्कुल। तो दोस्तों ये सब बातें हैं। आपके पास और दीपक जी जो बकरियां हैं जैसे इधर भी हैं, काफ़ी चमक में सब ये सब जानवर हैं, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
सर ये जो बकरी है ना सर, ये मैंने माने कि एक, एक गरीब घर से खरीदी थी सर, मैंने वो हमको बेच दी कि ये बकरी मर जाएगी।
हम्म, ये वाली।
हाँ ये वाली सर, ले लेकिन अभी सर ये दो महीने से इतना सुंदर, हमको बहुत सुंदर लग रही है सर।
हाँ
देखिए देखिए सर एक मैंने किसी इसका देखिए कलर में पूरा बाल पूरा झड़ा हुआ था एकदम, लेकिन अभी सर देखिए अच्छी है।
हाँ, हाँ हाँ। अब एकदम चिकनी हो गई है।
हाँ सर, और ये भी मेरे ब्रीडर से भी मैंने बीस पच्चीस दिन पहले सर ये थी हुई है, हाँ क्रॉस हुई है सर।
हम्म। क्रॉस हुई है। इसको कितना में आपने लिया था?
ये भी सर ये बाईस सौ रुपये की है सर।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो बकरी है बाईस सौ रुपये में इन्होंने खरीदा है। तो मैंने बताया आपको कि यही यहाँ जो है ब्लैक बंगाल का रेट है, लेकिन आपको इस तरीके से मेहनत करना पड़ेगा तब कहीं ना कहीं ऐसे जानवर आपको मिलेंगे। की शुरुआत कब किए थे?
नवंबर में किए थे सर मैं, लेकिन बकरियाँ खरीदना सर मैंने धीरे धीरे एक बार में दस बकरी नहीं खरीदी थी।
एक एक करके खरीदे।
हर महीने एक दो तीन मैं जैसे मिलता गया कम रेट में वैसे मैं ऐसा खरीदता गया।
हम्म, हम्म।
हाँ
तो यही तरीका भी होना चाहिए, जब भी बकरी पालन करें तो कभी एक मुश्त ना कर दे, एक एक करके और धीरे धीरे लाएं तो ऐसे पॉकेट पे भी वजन नहीं पड़ता है और जानवर भी धीरे धीरे सेट होते चले जाते हैं।
जी सर।
और एक ही बार पता चला लाते हैं तो उसके समय बहुत लोगों को पर समस्या का सामना करना पड़ता है, जानवरों को भी बहुत दो चार जूझना, दो जानवरों को भी जूझना पड़ता है, तरह तरह की बीमारी आ जाती है। तो यही एक तरीका होना चाहिए कि एक एक जानवर करके आप फार्मिंग की शुरुआत करें, एक इन्वेस्टमेंट ना करें।
नहीं सर बिल्कुल आ, आपका कहना बिल्कुल सही है सर, क्योंकि हम हमें तो सीखना भी तो इसी से है, हमारे तो प्रैक्टिकल कहीं किए हुए हैं, लेकिन थ्योरी तो हम खुद कर रहे हैं, अपने पैसे से कर रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
अगर कहीं नौकरी किए हुए रहते गोट फार्म में तो आप कोई दिक्कत नहीं था, बीस भी खरीद सकते थे, लेकिन सीखना तो यहीं पे है।
हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल, जानवर ही आपको सिखाते हैं।
हाँ सर यही सीखना है, इसीलिए मैं शुरुआत की थी सर। मैंने सबसे पहले वही उन्नीस सौ में खरीदी थी, उसके बाद यही खरीदी थी दो बकरियाँ सर, और एक महीने बाद जैसे जैसे मिलते गए वैसे वैसे खरीदते गए सर।
हम्म, खरीदते चले गए।
जी सर।
अभी आपने सीखने की बात करी तो लगे हाँ तो हम पूछ लेते हैं कि जैसे कहाँ से बकरी पालन का आइडिया कहाँ से आपको आया? जब कहीं ना सुने होंगे, कहीं कोई आपको बताया होगा, कहाँ से इसको इसका आइडिया मिला?
आइडिया सर देखिए मेरा पहले से ही सर थोड़ा पढ़ाई में हम कमज़ोर भी थे, तो पहले था मैं मेरे मेरा था कि सर हम गाय पालेंगे, गाय फार्म हम खोलेंगे, तो गाय सर आज के डेट में बहुत कॉस्टली है सर।
हम्म, हाँ। बिल्कुल।
तो मेरे ही गांव के बगल में मंझौली एक गांव है सर, वहाँ एक रणधीर जी हैं, तो मेरे मित्र हैं सर, तो वो भी बकरी दो तीन रखते थे, लेकिन वो ट्रेनिंग करके आए और बोले कि इसे मैंने कि हम खोल रहे हैं बकरी फार्म।
हम्म, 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 हम्म,
तो मैंने उनका देखा और हम भी सर वो बोले कि यूट्यूब पर वीडियो देखना चालू किया था, आप लोग का सर वीडियो देखते थे हम, तो सर फिर हमको राय देने लगे कि करिए करिए, तो सर तो उन्हीं की एथी से सर मैंने चालू किया और मन था ही, तो वही बोले कि गाय में दीपक जी एक गाय खरीदेगा तो चालीस पचास हज़ार रुपया गाय होगा, उतना में तो आपका बिजनेस चालू हो जाएगा।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
और गाय में जैसे गाय में अभी बीमारी भी सर बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, तो इसीलिए सर मैंने चालू किया है।
बहुत बहुत है, बहुत है। हम्म,
और हमको सर मन लगता है, हम इंजॉय करते हैं।
बिल्कुल।
जैसे सर गांव घर में तो लोग मेरे बहुत मजाक उड़ाते हैं, हम जाति के सर भूमिहार हुए तो गांव घर में मेरे बहुत मजाक उड़ाते हैं सर, लेकिन हमको उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि हम सर अपने लाइफ में पंद्रह साल की एज से ही अपना जॉब कर रहे हैं सर।
हम्म, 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 हाँ हाँ हाँ।
एक्चुअली मेरे फादर नहीं थे तो जॉब हम बहुत कम उम्र से ही कर रहे हैं, तो हमको काम करने में सर शर्म नहीं आता है।
हम्म, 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 बिल्कुल।
हाँ सर, तो हाँ अपने काम खुद तो इस पर सर खुद हम मालिक है ना।
अपने काम में कैसा सर? हम्म, हम्म, बिल्कुल।
जैसे अभी तो सर मैं प्राइवेट जॉब भी गांव में करता हूँ, लेकिन जब ये अगर मैं तीन साल चार साल पाँच साल जब अच्छा ग्रोथ कर जाएगा तो, तो करने की जरूरत रहेगी नहीं सर, तब इसी को देखना है सर।
हम्म, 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 बिल्कुल, फिर तो आपको इसी को देखना है। बिल्कुल।
तो
तो दोस्तों ऐसे करके टोटल इनका मैनेजमेंट है। और जैसा कि इन्होंने बताया कि रणधीर जी के बारे में, तो रणधीर जी का भी पहले हमने वीडियो बनाया है, छत के ऊपर बकरी पालन वो करते हैं और बाबा से वो ट्रेनिंग लिए हैं।
हाँ सर, हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ महाबलीपुर के जो बाबा गोट फार्म है सर उन, उन्हीं से ट्रेनिंग लिए हैं। और बाबा से हम भी सर कभी कभी बात करते हैं। रणधीर जी हमको परिचय करवाए हैं, अगर कोई बीमारी हो जाए कुछ हो जाए तो उनसे बात करते हैं।
हाँ।
बा, बाबा में मैं सर एक, एक अच्छी चीज़ ये भी है कि वो घूमने भी आ जाते हैं यहाँ पर।
और आज भी फार्म में आए हुए हैं, तो थोड़ा सा चलिए बाबा से बात करते हैं।
हाँ, आज भी बैठे हुए हैं सर। हाँ ठीक है सर, ओके।
तो आपका स्वागत है।
आपका भी आशुतोष जी इस लहलहाती धूप में बहुत बहुत स्वागत है।
अभी बातचीत के क्रम में दीपक जी बता रहे थे टोटल इनका मैनेजमेंट एक तरह से काफ़ी अच्छे तरीके से ये कर रहे हैं। पाँच हज़ार रुपये में पूरा शेड इन्होंने बना दिया, इंक्लूडिंग जो भूसे का जो सूखा चारा का जो स्टोरेज एरिया है वो, और लगभग तीस हज़ार के आसपास इन्होंने बताया कि जानवर लिए थे जो बकरियों के बकरियों की जो इन्होंने खरीदारी करी तीस हज़ार रुपये में। और सबसे अच्छी बात कि हड़बड़ा के इन्होंने इन्वेस्टमेंट नहीं किया, एक एक जानवर कोई अठारह सौ उन्नीस सौ ऐसे करके ये किए। तो कुल मिला के हमको जो लगा काफ़ी अच्छे तरीके से इनका फार्मिंग चल रहा है। आपका क्या मानना है?
देखिए सर, जब धीरे धीरे कोई कदम बढ़ाएगा तो फूंक फूंक कर कदम रखेगा, वो अनबैलेंस नहीं होगा।
बिल्कुल।
और ज़मीन का जो लेवल है उसके बारे में हमको पता नहीं है, और हम अचानक किसी भी अनजान जगह पे हड़बड़ा करके चलेंगे या दौड़ेंगे, कोशिश करेंगे दौड़ने का, तो अमूमन बात है कि कहीं ना कहीं ठेस लगेगा, औंधे मुँह कोई ना कोई गिरेगा।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो इन्होंने जब बकरी पालन में कदम रखा तो बगल में रणधीर हैं जो हमारे शिष्य रह चुके हैं, और उनके द्वारा इनको गाइडलाइन मिला और एक एक बकरी एक एक बकरी गांव-गांव घूम करके समय के अनुकूल धीरे धीरे इन्होंने अपना संख्या बढ़ाया है बकरियों का।
हम्म बताया अभी। हम्म पालन में ऐसे भी कहा जाता है कि बकरी पालन जो है वो धैर्य, बकरी पालन में आपको धैर्य रखना है, धैर्य रखेंगे तभी जो है आपको इसमें मुनाफा देखने को मिलेगा, तभी आपको इसमें सफलता देखने को मिलेगा। मेरा आखिरी सवाल है बाबा, अभी जैसे गर्मी का मौसम है तो आपके पास एक अच्छा अनुभव है, तो बहुत सारे किसान भी आपको इस वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं, तो बकरी पालन में जो बकरी पालन लोग कर रहे हैं तो garmi ke dino me क्या समस्या आती है, उनके लिए एक सवाल है।
देखिए सर, गर्मी हो या सर्दी हो या बरसात हो, बकरी में एक सबसे बड़ी समस्या है पानी का कम पीना।
हम्म। हम्म। हम्म।
खाना खा लेगी, इतना खा लेगी कि खाते खाते मर जाएगी।
हम्म। हम्म, जी।
बक उसका हम बराबर वीडियो में बोलते हैं कि बकरी जब भी मरेगी तो खा के मरेगी,
खा के मरेगी।
तो खाने के पीछे इसको पानी का ध्यान नहीं है।
हम्म।
इसलिए इस garmi के मौसम में सबसे बढ़िया बात है कि हम जितना ज़्यादा से ज़्यादा इसको पानी से हम पेट का पेट को भरें।
हम्म।
जितना ज़्यादा ये पानी पिएगी उतना ज़्यादा बकरी इस गर्मी में स्ट्रेस से कम रहेगी, तनाव मुक्त रहेगी और इसका शाइनिंग, लाइट सब कुछ बरकरार रहेगा। क्योंकि ग्लूकोज लेवल जब हम भी हैं, आप भी हैं, इंसान कोई भी हो, गर्मी में जब इधर उधर दौड़ भाग करते हैं और जब घर में जाते हैं तो शाम को हरासमेंट लगता है, लेकिन वहीं पे हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, ग्लूकोज।
बिल्कुल। ग्लूकॉन ग्लूकॉन डी लोग पीते हैं।
तो जब ग्लूकोज का एक गिलास अंदर जाता है तो कुछ लगता है कि शरीर में ताजगी आ गया है, या नींबू पानी पी लेते हैं तो ताजगी आ जाता है।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म
तो वैसा व्यवस्था इनको भी है। हम बोल सकते हैं कि भैया हमारे को प्यास लगी है, ग्लूकोज पिलाओ, ये बोल नहीं सकते हैं।
हम्म
तो इनका ध्यान हमें रखना है क्योंकि बकरी पालक हम हैं।
हम्म
तो आप जब भी इस गर्मी में खास करके आजकल लोग ग्रेजिंग पे ले जा रहे हैं, इसलिए कि मैदान खाली है, यही दो महीना के बाद काम ख़त्म हो जाएगा, तो भी बकरियों को पानी पीने के लिए आपको इनको चटपटा सा कुछ देना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म
कभी मीठा का घोल, नमक का घोल दे दें, कभी फिटकिरी पानी दें, कभी इसमें जो है मीठा सोडा मिला करके दें।
हम्म
ऐसे नहीं पीती है तो थोड़ा सा बेसन उसन का इस्तेमाल करें।
हम्म
एक बार जब इनको चस्का लग जाएगा पानी पीने का तो फिर तो ये तुम्बड़ बना लेगी और उतना पानी पिला करके ले जाइए आप ग्रेजिंग पे दिन भर रखिए, इनको कुछ नहीं होगा।
हम्म कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन दिन भर ग्रेजिंग पे रहेगी, ग्रेजिंग करके आएगी और आते ही इनको प्यास लगेगा, पानी नहीं मिलेगा, चुपचाप बैठ जाएगी।
हम्म
अगर पानी दे देते हैं तो सर्दी जुकाम हो जाता है।
हो जाएगा बिल्कुल।
इसलिए सबसे पहला बात है कि इस गर्मी के मौसम में पानी जितना ज़्यादा बकरी को आप पिलाएं उसमें आपको दो फायदा है।
हम्म
एक तो तनाव मुक्त रहेगी बकरियां, और जिस तरह से पेशाब बंद या आजकल जो होता है कड़क पेशाब होता है, इस कड़क पेशाब से भी आपकी बकरियां बची रहेगी।
हम्म हम्म हम्म, जी। बहुत बहुत धन्यवाद बाबा जानकारी देने के लिए और समय देने के लिए।
धन्यवाद आशुतोष जी, ऐसी जानकारी लोगों तक पहुंचाने के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद दीपक जी जानकारी देने के लिए।
धन्यवाद सर आपको मेरे फॉर्म पे आने के लिए।
दोस्तों ये है दीपक जी और काफ़ी अच्छे तरीके से दीपक जी फार्मिंग कर रहे हैं। बहुत सारी चीज़ों अपना पर्सनल अनुभव इन्होंने आपके साथ साझा किया, हमारे साथ साझा किया। आप जब बकरी पालन करने की सोचे, योजना बना रहे हैं तो इस तरीके की चीज़ों को अपने फार्मिंग मॉडल में ज़रूर इम्प्लीमेंट करें। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। फिर भी हो सकता है हमारे से कोई प्रश्न पूछने से रह गया, आपके अंदर कोई डाउट है या बकरी पालन से संबंधित किसी तरह की समस्या है तो आप कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जब हम बाबा के साथ आएंगे तो जो सवाल को जो है हम बाबा से करेंगे और आपकी जो भी समस्या है उसको दूर करने का पूरा प्रयास करेंगे। दोस्तों इस वीडियो को अगर आप फेसबुक या इंस्टा के पेज पे देख रहे हैं तो पेज को जरूर फॉलो कर लीजिएगा। अगर यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।